हलो दोस्तों, आज मैं आपको एक बड़ा ही सुन्दर वितान्त सुना रहा हूँ, बहुत ही सुन्दर है, सुनना इसमें बड़ी आची सिख भी मिलेगी एक सादू किसी निदी के पंगट पर गया और पानी पिक कर पत्थर पर सीर रखर सो गया पंगट पर पनियारी आती जाती रहती है तो पनियारी आई वहां, आते ही सादू सो रहे थे तो पनियारी निदी कहा हाँ, सादू हो गया, फिर भी तक्ये का मौ नहीं गया पंधर का ही सही लेकिन सर तो है रखा तो है पन्यारी के बाद सुन ली और उसने तुरंद पंधर फेग दिया साधू पंधर फेग दिया साधू ने तो दूसरी बोली साधू वा लेकिन खीज नहीं गई अभी रोश नहीं गया तक्या फेग दिया तब साथ तुछ सोचने लगा अब वे क्या करें तब तीसरी बोली बाबा ये तो पनगट है यहां तो हमारी जैसी पनिहारी ने आती ही रहेगी बोलती ही रहेगी उनके कहने पर तुम बार-बार परिवर्थन करोगे तो साधना कब करोगे लेकिन चोथी ने बहुती सुंदर और एक वड़ी अध्वुत बात कहती है समा करना लेकिन हमको लगता है तुमने सब कुछ छोड़ा लेकिन अपना चित नहीं छोड़ा अभी तक वही का वही बने हुए है दुनिया पाखंडी कहे तो कहे तुम जैसे भी हो भरी नाम लेते रहो सस्तो यही है दुनिया का तो ज्यान दोगे तो अपना ज्यान नहीं लगा पाओगे जैसी राम